Civil Service exam की तयारी के लिए कुछ छोटी छोटी जानकार यां तो जरूरी ही है, इसके साथ ही आपको syllabus के बारे में पता होना भी जरूरी है तो चली आज किस वीडियो में हम बात करते हैं कि आकिर CSE का syllabus क्या है सबसे पहले आप देख रहे होंगे लिखा हुआ है prelims exam तो इससे पहले आप सभी ध्यान दीजेगा कि UPSC CSE के जो exam pattern है उसमें सबसे पहले prelims होता है, उसके बाद mains होता है और उसके बाद interview होता है इसी क्रम से हम prelims और mains के syllabus के बारे में बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं कि prelims में दो paper होते हैं, GS और उसके बाद CSE हम पहले बात करने वाले हैं GS के syllabus के बारे में, उसके बाद बात करने वाले हैं CSE के syllabus के बारे में जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं, यह सारी चीजे जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये सब ही UPSC CSE के द्वारा syllabus में दिया गया है, उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं सबसे पहली चीज जो लिखी गई है या बताई गई है UPSC के द्वारा वो है कि आपको राष्टिय और अंतर राष्टिय महत्विकी सामिक घटनाएं इनके बारे में पता होना चाहिए ये आपको बार-बार पढ़ते रहना है सही लेंग्विज में अगर आपको समझाना चाहूं तो यह है कि आपको इंटरनेशनल और नेशनल दोनों ही लेवल के अंतर राष्टिय घटनाओं के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए जिसे हम करेंट अफियर कहते हैं मतलब कि आपको करेंट अफियर पढ़ना है इसके बाद दूसरा है भारत का इतिहास भारत का इतिहास मतलब कि आपको प्राचीन, मद्यकालीन, आधूनिक ये तीनों ही भारत की इतिहास के बारे में पताऊने चाहिए मतलब कि प्राचीन भारत, मद्यकालीन भारत और उसके साथ ही आधूनिक भारत इसके आगे और कुछ भी लिखाए भारतिय राष्टी आंदोलन इसका मतलब है कि आपको इतिहास के बारे में तो जानना है इसके साथ ही इस टॉपिक पर विसीज रूप से ध्यान देना है भारतिय राष्टी आंदोलन के बारे में इसके बाद syllabus में third number है कि भारत एवं विश्यु का भुगोल, मतलब ये है कि syllabus के according आपको geography तो पढ़ना है, जिसमें आपको Indian geography और world geography ये दोनों ही चीजे पढ़नी है, उसमें कुछ और भी चीजे add की गई है कि भारत एवं विश्यु का प्राकृतिक सामाजिक आर्थिक भुग भी आना चाहिए, आर्थिक भुगोल भी आये और उसके साथ ही सामाजिक भुगवर, इसके लावा आगे चलते हैं देखते हैं कि और भी क्या-क्या चीजे syllabus में बताए गई हैं, जो कि आपके GS में question उसी topic पर पूछे जाएंगे या उसी subject से related, चौथा नंबर है कि भारतिय राजितंत्र और शासन, इसमें सम्विधान, राजनीति, प्रडाली, पंचायती राज, लोकनीती, आदिकार सम्मंधी, मुद्दे आदी, इसका मतलब है कि जब आप quality की तयारी करेंगे तो आपको यहाँ पर इन topic पर तयारी करनी ही हैं इसके साथ ही, आदी जैसा शब्द भी लगा दिया गया है, इसका मतलब है कि आपको राजनीति से related आपको और भी चीजों की जानकारी होनी चाहिए, इसके बाद है पांचवे नमबर, आर्थिक और सामाजिक विकास, सतत्विकास, गरीबी, समावेशन, जनसांखिकी, सामाजिक छेत्रुक में की गई पहल इसमें पांचवे नमबर में ये कहा गया है कि आपको इकोनॉमिक में ये टॉपिक तो तयार होना ही चाहिए, इसके अलावा और भी टॉपिक्स हैं, जिनकी तयारी आपको करनी हैं, अब ये टॉपिक क्या हो सकते हैं या क्या होते हैं, ये आपको तभी पता चलेगा जब अब previous year के question paper को उठाएंगे प्रिवियस year के question paper में अलग-अलग topics पर हर साल question पूछे जाते हैं economic subject से तो वहाँ से आप topic को समझ सकते हैं इसके बाद बात करते हैं next topic क्या है? six number आप देख सकते हैं पर्यावरणिये पारिस्थित की मतलब कि आपको पर्यावरण तो पढ़ना है उसके बाद पर्यावरण पारिस्थित की जैव विवित्ता और उसके बाद है मौसम परिवर्थन सम्मंदी सामाने मुद्दे आप सभी लोग देखते हैं कि हमारे आसपास मौसम में कई बाद अलग अलग परिवर्थन होता है वो परिवर्थन क्यों है? कैसे है? इसका क्या कारण है? ये सबी सवालों के जवाब आपको पता होना चाहिए ज्यादा नहीं तो इतना पता होना चाहिए कि बेसिक चीजे क्या है और क्यों परिवर्थन? आपको इसमें कोई PhD हासल नहीं करना होता है समाने रूप से आपको पता होना चाहिए इसमें लिक भी दिया गया है कि इनके लिए आपको विशेशगत, विशेशगता की आवशकता नहीं है इसका मतलब यह नहीं है कि केवल आपको six number topic में ऐसा का आ गया है यह सभी topic के लिए बताया क्या है मतलब आप history की तयारी करें चाहे polity की तयारी करें चाहे science की तयारी करें चाहे economy की तयारी करें इसके लिए आपको केवल basic knowledge होना चाहिए समझ होना चाहिए question को आप समझ सकें उसके बाद आप answer कर सकें किस बारे में पूछा गया है यह आप समझ सकें इसलिए आपको कहा गया है कि आपको इसमें विशेश अगता नहीं बलकि बेसिक चीजे पता होने चाहिए और साथवा नमबर टॉपिक है सामान नविग्यान सिलेबस में ये नहीं बताया गया कि किस टॉपिक पर कोश्चन पूछे जाएंगे लेकिन आपको यह जरूर बताया गया है कि इन सब्जिक्ट से कोश्चन पूछे जाएंगे और आपको विशेश तोर पर किस बात पर ध्यान देना है इसके साथ ही आप प्रिवेस एर के कोश्चन पेपर देखेंगे तो आपको चीजे जल्दी समझ में आएंगी अब हम बात करते हैं प्रिलिम्स एक्जाम के दूसरे पेपर सी सेट के बारे में कि उसका सिलेबस क्या है सी सेट में आप सभी लोग देख रहे होंगे कि इसका सिलेबस क्या है पहले हिंदी में बात करती उसके बाद आपको आसान लेंगविज में समझाते हूं जैसक कि सबसे पहला टॉपीक है बोध गम्मिता इसके बाद दूसरा टॉपीक है संचार कौषल, शहीद अंतरव्यक्ती कौषल इसके अलावा है तीसरा टॉपिक तारकी कोशल एवं विशलेश रात्मक छमता इसके बाद है निर्ने लेना और समस्या समाधान पाचवा है समान्य मांसिक योगिता इसके अलावा चट्वा है आधार बोद संख्यन संख्याएं और उनके संबंद विस्तार क्रम जो की दसभी कफचा के स्तरका होगा आकडो का निर्वचन जिसमें चार्ड, ग्राव, तालिका और आकडो की परियाप्तता समंधी कोश्चन पूछे जाएंगे वो भी 10th क्लास के स्तरका है लेकिन कई लोगों को यह समझ में नहीं आया होगा मुझे पता है इसलिए आपको क्या करना है स पूछे जाते हैं तो आपको math की तयारी करनी है, reasoning की तयारी करनी है और comprehensive की तयारी करनी है ज्यादा अच्छा से समझने के लिए आपको पुराने साल के paper उठाने होगे, उन्हें solve करना होगा उसके बाद ही आपको अच्छे से ये चीज़े समझ में आएंगी यहां पर main exam की तैयारी भी आपको पहले ही करनी होगी, उसके लिए भी आपको syllabus के बारे में जानना जरूरी है, सबसे पहले हम ध्यान देते हैं इस बात पर कि mains exam में कौन-कौन से paper होते हैं और उनके क्या-क्या subjects हैं, तो जैसे कि आप सभी लोग देख रहे होंगे, ये सारे paper होते हैं mains exam में, mains exam में दो paper ऐसे होते हैं, जो कमपल सरी हैं, वो है paper A और paper B, देख रहे होंगे, paper A 300 नंबर का होता है, और paper B 300 नंबर का होता है, लेकिन इसमें आपको cable pass होना होता है, और इसमें cable 25% marks लाने होते हैं, अब इसके बाद बात करते हैं, paper A का, जो की, paper A में आप देख रहे होंगे, लिखा हुआ है Indian language, अब Indian language में से कौन सी language आप चुन सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं, तो इसमें आप English, असम, बंगाली, बोडो, इन में से कोई language चुन सकते हैं, इसके अलाबा मुझराती है, हिंदी है, कंणर, मल्यालम, मराथी, नेपाली, ओडिया, पंजाबि, संस्कृत, सिंधी, इसके अलाबा है तमिल, तेल, हुओ और उर्दो, इन में से कोई भी एक language आ इसमें भी आपको 300 में से केवल 25% marks लेकर के आने हैं, ये दोनों ही paper composer हैं, इस बात पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर आपको बताना चाहूंगी कि paper A और paper B, ये दोनों के number final result में calculate नहीं होंगे, paper 1 से लेकर के paper 7 तक, इनके numbers final result में calculate होंगे, अब हम बात करते हैं paper 1 के बारे paper 1 में देख रहे हैं, आपसे निवन दिया एसे पूछा जाएगा, जिसमें 200 marks हैं total और 3 घंटे का समय दिया जाएगा, अब इसमें मैं topic तो आपको नहीं बता सकती हूं, इसलिए आपको previous year के question paper उठाना है, और यह समझना है कि किस topic पर किस तरीके से question पूछे जाते हैं, तो आपको यह समझना होगा कि आखिर इसमें कौन-कौन से subject add हैं, तो इसमें history, geography और society यह तीन subject add हैं, जिसे ND में लिखा हुआ है भारतिय विरासत और संस्क्रती, विश्यो का इतिहास, एवं भुगोल और समाज, इस तरीके से आपको यहाँ पर इतिहास पढ़ना हैं और इ दियान रखिएगा, आपको प्राचीन, मद्यकालेन और आधूनिक भारत का इतिहास तो आ ही, इसके साथ ही विश्यो इतिहास भी हैं, इसके अलावा कला संस्कृती भी पूछा जाता हैं, फिर geography जो की विश्यो स्तर का भी और इंडिया लेवल का भी आपको आना चाहिए, और फिर है, समाश शास्त्र या फिर society, इसके बारे में GS1 में पूछा जाएगा, इसके बाद बात करते हैं, paper third के बारे में, paper third में लिखा हुआ है कि समान अध्यन्टो, मतलब कि इसे GS2 कहा जाता है, अब इसमें सवाल होता है कि कौन-कौन से subject के question होंगे, तो इसमें आप क्या, quality होगा, international relationship है, और इसके साथ ही social justice है, मतलब कि सासन व्यवस्था, समविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय और अंतरराष्टी सम्मन, इन subject से related, paper third में GS2 में question पूछे जाएंगे, इसके अलावा, हम बात करते हैं, paper four के बारे में, paper four में GS3 से related question पूछे जाएंगे, GS3 में कौन-कौन से subject आते हैं, इसकी जानकारी होना जरूरी है, तो इसमें आप से technology, economic, development, biodiversity, environment, security, and disaster management, हिंदी में देखें, तो प्रौध्योगी की, आर्थिक विकास, जैविवित्ता, पर्यावरण, सुरक्षा तथा आपदा प्रबंधन, मतलब कि इसमें आपको economic subject पढ़ना है, environment पढ़ना है, science पढ़ना है, इसके साथ ही आपको आपदा प्रबंधन भी पढ़ना है, और ecology पढ़ना है, इस सभी में आप एक चीज common देख रहे होंगे, इनके नंबर और इनमें दिया गया समय, अब इसके बाद next paper के बारे में बात करते हैं, next paper आप देख रहे होंगे, paper 5, paper 5 को समान नयध्यन 4 या GS4 कहते हैं, इसमें आपसे नेतिशास्त, सत्यनिष्टा और अभिरूची पूछी जाएगे, मतलब कि आपको ethics, integrity and aptitude, इससे related questions इसमें आएँगे, और इसकी तयारी आपको करना है, उससे पहले previous year के question paper देख लें, और समझें, कि किस तरीके के questions पूछे जाते हैं, और इसमें कई सारे questions ऐसे भी होते हैं, जिनको आप अभी बिना पढ़े भी, कुछ सवालों के जवाब आसानी से दे पाएंगे, इसलिए ये paper आसान भी है और कभी-कभी लोगों को कठिन भी लगता है, इसलिए इसकी तयारी खास कर, या तो लोग पहले से ही करते हैं, या बाद में करते हैं, इसलिए आप पहले चेक कर लें, कि आपको ये paper कैसा लगता है, इसके बाद बात करते हैं, optional subject के बारे में, optional subject में कुछ लोग literature subject चुनते हैं, तो कुछ लोग कई और भी subject हैं, उनको चुनते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, कि वो कौन-कौन से literature subject हैं, जो आप चुन सकते हैं, देख रहे होंगे, बंगाली, इंग्लिस, गुजराती, हिंदी, कन्नर, मैतली, मलियालम, मनिपुरी, इस literature subject में से कोई भी literature subject चुन सकते हैं, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं, ये सारे subject में से कोई एक subject चुन सकते हैं, बात करते हैं कि वो कौन-कौन से subject हैं, जैसा कि सबसे पहले देख रहे होंगे, public administration, sociology, statics, geology, इन में से कोई एक subject चुन सकते हैं, इसके अलावा है, electrical engineering, geography, geology psychology, history, law, इन में से कोई subject चुन सकते हैं, इसके अलावा है mechanical engineering, medical science, philosophy, physics, political science and IR, और है psychology, इसके अलावा कुछ और subject हैं, जैसे की commerce and accountancy, इसके बाद है economic management और फिर है mathematics, इसके अलावा कुछ और भी subject हैं, जिन में से आप कोई एक subject चुन सकते हैं, कुछ subject हैं जैसे की anthropology, botany, chemistry, civil engineering, इन में से भी आप कुछ subject चुन सकते हैं, इसके अलावा agriculture है और animal husbandry, इन में से भी कोई एक subject आप चुन सकते हैं, optional subject के रूप में, इसके साथ ही आप सभी लोगों ने ध्यान दिया होगा जब मैं paper से related और भी जानकारे दे रही थी, तो वहाँ पर लिखा हुआ था 6 number और 7 में कि optional subject 1 और 2, यहाँ पर यह बताना चाहूंगी कि कोई एक subject जब आप चुनते हैं, optional subject के रूप में, तो उसी subject से related जब question paper बनता है, तो दो question paper तयार होता है, जिसमें optional subject 1 और optional subject 2 बोल दिया गया है, और दोनों के ही नंबर 200 और 200 हैं, टोटल मिल करके 500 हैं, और दोनों के लिए अलग-अलग 3 घंटे का समय दिया जाता है, मतलब कि optional subject के लिए आपको टोटल 6 घंटे का समय मिलता है, तो यह था civil service exam की तयारी करने के लिए syllabus, इस syllabus को अच्छे से समझिए, समझने के बाद आप अपनी तयारी स्टार्ट करें,